नमस्कार, आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए फिर आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी दलिया। जी हाँ, मैं आज आपको नॉर्मल दलिया बनाना सिखाऊंगी, जिसे हम बच्चों के लिए, छोटे बच्चों के लिए बनाते हैं और कभी हम बीमार हो जाते हैं या फिर हमें कुछ हल्का खाना होता है तो हम इसके, इसको बना सकते हैं। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। इसके लिए ये मैंने दलिया लिया है और ये दलिया आपको कहीं भी आसानी से ग्रॉसरी स्टोर पे मिल जाएगा। तो हमें इस दलिया को ले लेना है और आप दलिया को एक बार थोड़ा सा साफ़ कर लीजिए, देख लीजिए इसमें कुछ पत्थर वत्थर या कंकड़ वंकड़ ना हो, इसमें कई बार ऐसा होता है। तो इसे एक बार अच्छे से साफ़ करने के बाद और छानने के बाद हमें क्या करना है, इसे सेकना है, यानी कि हम इसे roast करेंगे। तो आप इसके लिए कुछ भी ले सकते हैं, आप चाहें तो इसके लिए तेल ले सकते हैं या घी ले सकते हैं। अगर आप घी लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि ये थोड़ा हेल्दी भी हो जाएगा अगर घी लेंगे तो। अब हमें क्या करना है, इस दलिए को सेकना है। तो अब मैं इसमें ये दलिया डाल देती हूँ जो हमने लिया था, उसे मैं इसमें सेकूँगी। इसे हमें मीडियम फ्लेम पर सेकना है, बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं सेकना और बहुत ज़्यादा लो फ्लेम पे भी नहीं सेकना, इसे मीडियम फ्लेम पे सेकना है। हाई फ्लेम पे सेकने पे क्या होगा कि ये जल जाएगा आपका दलिया और वो कच्चा रह जाएगा, मतलब वो ऊपर से तो जल जाएगा लेकिन अंदर से कच्चा रह जाएगा। और लो फ्लेम पे करेंगे तो दलिया को सेकने में बहुत टाइम लगेगा। तो आप मीडियम फ्लेम पर इसे सेक, सेकिए और इसे बीच-बीच में चलाते रहिएगा, अगर नहीं चलाया तो ये जल जाएगा। वैसे दलिया खाने में स्वादिष्ट होता है, ऐसा नहीं है कि आप बीमार हो या छोटे बच्चों के लिए ये दलिया को यूज़ किया जाए। दलिया आप वैसे भी एज अ breakfast भी ले सकते हैं और वो काफ़ी हेल्दी होता है, आसानी से डाइजेस्ट भी हो जाता है। इसमें फाइबर्स भी होते हैं जो हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद होते हैं। तो मैंने क्या किया था, दलिए को ब्राउन होने तक सेक लिया था। उसके बाद अब मैंने कुकर ले लिया है और कुकर में ये मैं पानी डाल देती हूँ। हमें क्या करना है, जितना हम दलिया ले रहे हैं उसका चार गुना यानी कि फोर टाइम्स हमें पानी लेना है। जैसे मैंने, आपने एक कटोरी दलिया लिया तो आप उसमें चार कटोरी पानी डालिए। और अगर आप थोड़ा सा पतला दलिया लेते हैं या बच्चों के लिए बना रहे हैं, छोटे बच्चे के लिए बना रहे हैं, तो आप इसमें पानी थोड़ा और भी ज़्यादा डाल सकते हैं। तो अब हमें क्या करना है, पानी को बॉयल होने देना है। देखिए ये मेरा पानी बॉयल हो चुका है। अब पानी के बॉयल होने के बाद हम इसमें दलिया डालेंगे, यानी कि हमें ठंडे पानी में दलिया नहीं डालना है। इसे हमें एकदम गर्म जब हो जाए, बॉयल होने लगे, उबलने लगे, तब ही इसमें दलिया डालिएगा, तो दलिया अच्छे से उबलेगा। अभी मैंने दलिया डाल दिया है इसमें। अब दलिया डालने के बाद क्या करना है कि अगर आप मीठा दलिया बनाना चाहते हैं तो आप इसमें चीनी या गुड़ डाल लीजिए, और अगर आप इसमें नमकीन दलिया बनाना है तो इसमें नमक डाल दीजिए। तो मैंने इसमें नमक डाल दिया है, मुझे नमकीन दलिया बनाना था।
अब मैं इसे अच्छे से मिक्स कर देती हूँ नमक को। और अब हमें क्या करना है कि कुकर का ढक्कन लगा देना है। और ढक्कन लगाने के बाद हमें क्या करना है कि गैस को हाई फ्लेम पे रख देना है। ये मैंने ढक्कन लगा दिया है और कुकर को मैं हाई फ्लेम पे रख देती हूँ, यानी कि इसको हमें एक बार हाई फ्लेम पे रखना है। अब इसमें ये सीटी आ गई है। एक बार इसमें सीटी आने के बाद हमें फ्लेम को मीडियम कर देना है या फिर आप चाहें तो कम पे भी कर सकते हैं। और इसको दलिए को पाँच से दस मिनट तक मीडियम फ्लेम पर या लो फ्लेम पर रखना है ताकि ये अच्छे से धीरे धीरे इसमें बॉईल होता रहे। अब ये देखिए, जब एक बार आपको पाँच से दस मिनट हो जाए तो उसके बाद सी, उसके बाद हमें इसे गैस को बंद कर देना है और कुकर को ठंडा होने देना है। जब कुकर अच्छे से ठंडा हो जाए, इसमें से जो गैस है वो पूरी तरह से बाहर निकल जाए तो उसके बाद हमें कुकर को खोल लेना है। तो ये देखिए मैंने कुकर खोल लिया है और आप देख सकते हैं मेरा दलिया कितना अच्छे से उबल गया है, बिल्कुल भी कच्चा नहीं रहा है। ये आप देख सकते हैं और ना ही बहुत ज़्यादा ओवर कुकड हुआ है। ये देखिए मैं आपको इसे अच्छे से दिखा देती हूँ। ये मेरा दलिया बनके तैयार है। आप चाहें तो इसे ऐसे भी खा सकते हैं, आप चाहें तो इसे दूध के साथ भी खा सकते हैं। इसमें दूध डाल के दलिया खाएंगे तो बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। या आपके पास घर में कोई सब्ज़ी हो तो आप इस पर सब्ज़ी डाल के भी खा सकते हैं, तो आपका मिक्स वेज दलिया बनके तैयार हो जाएगा। तो आप इसे भी घर पे बनाइए और मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि आपका दलिया कैसा बना। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।